तो दोस्तों मैं बता देना चाहूंगा आपको इस सलूशन को स्टार्ट करने के पहले कि के विएस 2018 में टोटल 80 questions आए हुए थे mathematics में तो हम यहां पर mathematics की पार्ट की बात करेंगे एक दो पार्ट होते हैं जनरल पार्ट एं सब्जेक्टिकल पार्ट अपका हुआ करता है तो इसमें 80 questions आये थे और यहां इस series में हम आपके सामने पूरे 80 के 80 questions का solution बहुत ही आसान तरीक यह जिससे कि आपको जिनको जल्दी समझना वो लोग कर सके तो पहला question है 71 the order and degree of respective differential equation of the all tangent to the parabola मतलब कहा गया है कि आपके समने parabola है x square equal to 4y कैरा है इस पर जो tangent खीची जाएगी उससे बनने वाले differential equation की आपको degree और order निकालनी है तो कैसे निकालेंगे देखो सबसे पहले आप x square equal to 4y तो इसका format क्या है यह इसका format है x square equal to 4 ay और इस तरीकी की अगर पैरावोला होती है तो आपको पता होना चाहिए मतलब किस की तरफ खिच रही है y की तरफ तो इसमें जो खिचने वाले tangent हुआ करती है इसके लिए tangent की condition क्या होती होती है c equal to minus am square c equal to minus am square तो tangent का equation कितना ब पास ओके तो सबसे पहले में a की value find कर लेता हूं तो 4 a को compare किया तो 4 equals to 4 देख रहा है तो equals to 1 आ गया पहली चीज़ अब आईए रेक्ते है equation of the tangent बनाते तो equation of tangent में मेरे पास कितना आ गया y is equal to mx minus am square y is equal to mx minus am square a की value मैं यहाँ पर चाहूं तो रख सकता हूं यदि मैं यहाँ पर a की value रख देता हूं तो बट अभी value मत रखी आप क्योंकि आपको m की value find करनी है आप हालकि रख भी दो कोई फार फर्क नहीं होने वाला क्योंकि m तो independent है इसे सो y is equal to mx minus m का square ओके ये ये चीज़ आपके पास आ चुकी है अब आप एककाम करिए इसको differentiate कर दीजे तो आपने जैसे ही इसको differentiate किया देखिए आपके पास कितना आ गया गया म आ गया है ओके तो डीवबए डीएकस इकल्स टो एम आ चुका है नाव एक्विशन अप देंजेंट वापस इसी कुछन में रख दीजे तो देखिए डीवबए डीएकस की एम की जगए डीवबए डीएकस है तो ये आपके पास फाइनली डिफेरेंटिल एक्विशन अब बन चुकी तो आप देखिए यहां पर इसकी डिगरी कितनी और ओर कितनी तो एक बार हाइस टाइमस अब डेरिवटर टर्म प्रेजेंट है जिसकी ओर वन है तो ओर इसकी घात है घात कितनी होगी तो बहुत ही प्यारा क्वेस्चन है लगने में दिखने में डिफिकल्ट दिखरा बट है बिल्कुल बच्चो टैप कोश्चन बहुती मज़ेदार कोश्चन है कंसेप्ट इसमें मिल ली क्या यूज हुआ है देखिए याद मैं आपको बता दूँ कि पैरावुला का कंसेप्ट यूज हुआ है और पैरावुला में अगर आपके पास पैरावुला है y स्क्वेर तो इसमें जो टैंजेंट की कंडिशन होती वो होती इसी एकल टू ए अपॉन एम और अगर आपके पास पैरावुला है एकस स्क्वेर एकल टू फोर एवाई तो इसमें जो टैंजेंट की कंडिशन होती सी कॉल डू किती होती माइनस का एम स्क्वेर ओके अगर आपके पास पैरावुला y is equal to minus 4x है जो कि इस तरफ खुलेगा तो आपके पास जो पैरावुला की contingent की condition होती है c equal to कितनी होती है minus का a by m and अगर ये downward पैरावुला जा रहा है नीचे की और तो c equal to positive am square ये conditions हुआ करते हैं इनको ध्यान रखेगा ओके डैन ओके चलिए दोस्तों अगला question देखते हैं देखते हैं स्टैस्टिक सेने की सांखेकी का है और ये question मुझे काफी lengthy लेंदी लग रहा है तो सबसे पहले किसी भी question को देखे तो ये प्रयास कीजिए कि क्या आप वहाँ पर कोई short trick लगा पाएंगे की नहीं लगा पाएंगे सबसे पहले किसी भी question को देख करके competitive में आपका view यही होना चाहिए तब ही आपका exam निकल पाएगा दरवाइज आपको निकालने में बहुत दिक्क्त चाहती है ओके तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि attitude develop की रिए सबसे पहले short trick के बारे में विचार करिए और उन चारों options का use करिए कि चारों options किस तरीके से use होंगे चली तो इन question को देख करके ऐसा तो नहीं लग रहा है कि किसी तरीके से हम short trick का इस्तमाल कर सकते हैं तो काफी lengthy question होने वाला है चाहे 50 a है ओके और आपको निकालना है क्या mean deviation आपको mean deviation निकालना है तो mean deviation के मैं formula आपको बता देता हूं sum of all the deviation और किसके respect में निकालना है median के respect में तो सबसे पहले हम को यहाँ पर क्या निकालने पड़ेगी median निकालने पड़ेगी तो continuous discrete data है यहाँ पर तो median कैसे निकलती ही देखिए आपके पास median का जो formula होता है यह even number of data है तो कैसे निकलती है n by 2th observation प्लस n by 2th प्लस 1th observation का half निकलता है ओके divide by 2 तो n by 2th observation देखिए 50 total observation है 50 observation मतलब कि 25th observation and plus 25th plus 1 यहनि कि 26th observation का half तो यहाँ पर 25th observation 25 यहाँ आएगा 26th observation 26 से आएगा divide by 2 that is equals to 51 a upon 2 यह आपका क्या आ गया है यह आपका median आ चुका है अब आपको क्या लेना है deviation लेना है और सारे deviation का सम करना है deviation यहनि की विचलन सारे विचलन का आपको सम करना है ओके so mean deviation हमको किस तरह से कैसे निकालना है और मीन डिविशन आपको दिया गया है 50 ओके तो देखे मीन डिविशन का formula क्या होता है mean deviation is equal to sigma ओके अग एक साई माइनस मीडियन अपॉन कितना होता है total number of data in तो मतलब हर data को आपको median को माइनस करना पड़ेगा तो यहाँ पर मीन डिविशन कितना दिया 50 equal to अब देखे सबसे पहला data आपके पास में कितने हैं सबसे पहला data आपके पास में जो है सबसे पहला data आपके पास में है पहला data आपके पास में है a so mod लगाना है आपको क्योंकि मीन डिविशन में mod लगता ही है so a and minus कितना है 50a by 2 okay then इसके बाद अगला data आपके पास में कितना है 2a यहाँ पर दिखे थोड़ी सी mistake होगे इसको सही कर लिजे 50a okay done so a minus 51a आएगा sorry है 50 लिखे वाई यह mistake मत करिएगा बहुत ज़्यादा नुकसान होता है इन mistake से मुझसे तक हो जाती है कई बार काफी सारे step करने के बाद पता चलती है तो बहुत दुख होता है so अगला है 2a minus 51a upon 2 इस तरीके से चलते जाएंगे चलते जाएंगे and last data कितना है इसका 50a minus 51a upon 2 ठीक है ना अब थोड़ा सा pattern को पहचानने की आदर डालिए upon में total number of data कितने है 50 है तो मैं एक काम करता हूँ यहां से 50 को हटाता हूँ और यहां पर 50 का multiply कर देता हूँ जिससे कि हमको काफी सारी जगह मिल जाएगी 50-100 अब देखिए धी मैं इसको solve करता हूँ तो 2 into a 50 a 2 a हो गया और यह कितना आएगा यह आएगा 49 a upon 2 क्योंकि mod है तो negative प्लस हो गया 2 2 जा कितना हो गया 4 4 minus 51 that is equal to 57 a by 2 ओके देन इसके बाद कितना आएगा चलते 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 इस तरीके से देखिए आपके पास में यह term जो last की बचेगी 2 into 50 okay 2 into 50 that is equal to again 49 a by 2 मतलब आपको क्या समझ में आ रहा है कि term repeat हो रहे है okay so 2500 equals to two times two times of देखे two times क्योंकि यह भी दो बार है यह भी दो बार है so यह 49 a by 2 तो जा कर कि फिर 47 a by 2 मतलब odd subtractions हो रहे है तो odd subtractions देखे कहां पर रुकेगा 3 a by 2 and last में आपके पास कितना आएगा a by 2 इस तरीके से odd subtractions जा करके कहां पर रुकेगा a by 2 पे okay 25 में और 26 में number term पर यह जा करके रुकेगा अब देखे अब यहाँ पर आप क्या करिए यहाँ पर आप common ले लेजे 2 और 2 ऊपर और नीचे से common लेके cancel कर देगे और साथ में a common ले लेंगे तो आपके पास देखे 1 plus 3 plus 5 plus dot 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 up to 49 तो टू से टू cancel कर दीजिए ना ट्वन्टी फाइव हंड्रेड एक्वल्स टू ए मल्टीप्लाइबाइब और नैचेरल नंबर का सम टोटल नंबर्स किते हैं यहाँ पर 25 है तो स्वरी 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 इग्जैक्ली 25 ही है क्योंकि वन्ट्री अल्टरनेट है ना 49 त तो देखे 25 से तो 25 के टम कैंसल हो गए बच गया कितना 100 तो A is equal to 100 upon 25 that is equal to 4 तो answer A की value किती आ रही है यहाँ पर 4 आ रही है आप समझ सकते हैं कि इस question को अगर आप हाथ भी लगा रहे हैं तो आपका बहुत सारा सामय ले रहा है जिनकी बड़ी अच्छी प्रैक्टिस है नहीं बनी होती जैसे cricket में कुछ गेंदों को आपको रोकना भी पड़ता है ऐसे ही competitive exam में ही कुछ questions से अगर आप उलाज रहे हैं तो आपके नंबर कटेंगे तो प्लीज इस चीच का ध्यान रखीगा ओके ड़न ओके गाइस तो चलिए next question पर देखने देखे अगला question यहाँ पर दिया गया है straight line का question है यह ओके chapter straight and class 11 का question है the distance of the point 41 from the line 4x minus y equal to 0 मतलब आपके पास एक point 4,1 from the line 4x minus y y,0 okay so 41 की हमको distance निकालनी है किसे निकालनी है लाइन से 4x minus y equal to 0 मैंने मान लिए एक लाइन है यह 4x minus y equal to 0 तो सबसे पहले चेक कर लिए कि कहीं यह point c line पे तो नहीं है 4,4 जा 16 minus 1 15 है तो मतलब भी point line ही कर रहा है 4,1 की distance माल लोई कोई point 4,1 बैठा हुआ है इसके distance आपको निकालनी है along the line making an angle 135 degree with the positive direction of x-axis कर रहा है इस line के along निकालनी है यह एक line आपको जिक रीख रही है इसके along मतलब जैसी यह distance है तो एक तो होती है आपकी सीदे सीदे perpendicular distance दिस्टेंस बट वो नी निकालनी है आपको इस लाइन के अलोंग निकालनी है मतलब इसके पैरलेल ओके इसके पैरलल तो आपको यह डिस्टेंस निकालनी है तो देखो भाई सबसे पहले इसका एंगल यह लाइन जो कितना एंगल बना रही इस लाइन इस मेकिंग एंगल 135 डि पॉइंट 4,1 से, so equation 1 आई ये y-y1 equal to m into x minus x1, m कितना है minus 1 और x minus x1 तो हो गया कितना x minus 4, so y minus 1 is equal to minus multiply minus x plus 4, x plus y equal to 5 हो गया, ये अपने पास आ गई है इस line की equation, अब देखे रहां से, हमें क्या चाहिए ये distance चाहिए है, ये point हमें चाहिए पड़ेगा, तो हमें क्या कना पड़े वाला जो point आरा, कितना आरा, 1,4, तो ये दुबारा लिख दिया मैंने, sorry, so 1,4 है, अब आपको निकालनी है, distance to distance formula, 4 minus 1 का square, plus 1 minus 4 का square, equal to 9 plus 9 का root, that is equal to 3 root 2, and this is correct, option number 2, done, ओके देखें दुस्तों, ये आपके सामने question number 74 है, question में कह रहा है कि the first 4 terms of the AP are P, 9, 3P minus Q, and 3P plus Q, ये 4 terms है, आपको बोला गया है, 2010 तरम क्या होगा, चलिए इससों solve करतें देखें, देखें, option में कहीं पर भी P और Q की terms में option नहीं है, इसका मतलब हमको जो है, P और Q को पहले हम value find करनी पड़ेगी, तभी हम उसके बाद इसकी value निकाल पाएंगे, तो बिना P Q की value find करें, हमारे पास कोई चारह नहीं है, कि हम इसमें कोई short trick लगा सके, तो सबसे पहले हमें P और Q की terms की value find करनी पड़ेगी, तो देखें, क्या है अपने पास में, हमारे पास जो term दिये ग Q और माइनस का कितना 9, चलिए तो 3P को इधर ले आएंगे, तो माइनस P और माइनस 3P कितना हो जाएगा, माइनस का 4P, and प्लस का Q, और माइनस 9 और माइनस 9 कितना हो गए 18, इसको मैं लिख सकता हूँ, 4P माइनस का Q, that is equal to plus का 18, ये equation number A बना लिजे, चलिए दूसरी condition generate करते ह आए, तो आप इसको लिख सकते हैं, कि 3P माइनस Q, माइनस का 9, that is equal to 3P plus Q, और माइनस का अटेक होगा, तो 3P माइनस हो जाएगा, और माइनस माइनस का हो जाएगा, प्लस क्यू हो जाएगा, तो यहाँ से 3P, 3P कैंसल हो गया, ओके, so 3P और इधर से माइनस का Q, माइनस का Q ह और एक और Q है, so यहाँ पर 3Q हो जाएगा, देखे, यह भी माइनस Q है, यह प्लस 2Q हो गया, so 2Q आने की वज़े से यहाँ पर कितना हो गया, 3P माइनस 3Q, that is equal to, प्लस का 9, so यह दि मैं इसको solve कर दो, 3 कॉमान लेके cancel कर दो, P माइनस Q, that is equal to 9, equation number B, अब A और B कॉम solve करते हैं तो देखे, 4P माइनस Q, equals to, दिया गया है, 18, and 3P, P माइनस Q, that is equal to, कितना है अपने पास में, 9 ही है, यह यह भी 9 है, तो आपके पास में देखे, इसको क्या कर सकता हूँ, मैं, इसको subtract कर देता हूँ, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, देखे, 4P है, तो यहाँ पर जाएग फोड़ी सी गलती आ रही, क्योंकि यह भी मैंने इसको, यह P की वैल्यू 5 सम्थिंग आ रही है, तो यहाँ पर 4P, यहाँ पर, sorry, मैं लिखा भी मैंने कर रहे थे, यहाँ पर कितना आ जाएगा, 3P, और 18, minus 9, यहाँ पर कहीं मिस्टेक हो रही है, हाँ, देखे, यहाँ पर गलती हुए, यहाँ पर 3 हमने common लिया है, और इसको cancel नहीं किया है, तो यह गलती हो गई है, 3 से cancel करना था, तो P minus Q equals to 3, इस वज़े से यहाँ पर mistake हो रही थी, देखे, अब सब कुछ सही है, so 4P minus P equal to 3P, Q से minus minus plus हो जाएगा, okay, so यह cancel हो गया, so 3P equals to कितना हो गया, आपने पा Q की value कितनी आगे, 2 आचुकी, तो हमाँ पस P आचुकी है, Q आचुकी, अब हमाँ पस AP जनरेट करनी ही, तो AP के 2 terms ले लिजे, P, N, 4, 9, so P मेरे पास कितना है, 5 है, और then कितना है, 9 है, तो मेरे पास इस AP का first term आचुका है, 5 and common difference मेरे पास आचुका है, 4, और मुझे इसका चा 9D, ओके, A की value कितनी है, अपने पास में 5 है, प्लस 2009, multiply by D की value कितनी है, हमाँ पस D की value, D is equals to, मेरे पास आया है, 4, ओके, बिकाज पहला term 9 है, and then, sorry, पहला term 5 है, then 9 है, so यहाँ पे 4 आचुका है, चलिए, यह solve करते हैं, so, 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 कुछ करबढ़ हो रहा है, A plus N minus 1 into D, okay, A plus N minus 1 into D, so, first time हमाँ पास P की value कितनी है, 5 है, okay, and then, second हमाँ पास आ रही है, 9, so, अब हमें इसको solve करना पड़ेगा, so, चलिए, solve करते हैं, देखे, value आती है, 5 plus 49 जा 36, देखे, 49 जा 36 आ रहा है, unit place पे 6 आ रहा है, और 6 और 5, 11 होता है, तो कि एक ही option match कर रहा है, तो इसका answer ह होना चाहिए, 8041, यहीं पर मैं टिक लगा दूँगा, बिना आंगे, solve करें, बट चलिए, solve कर दीता हूँ, 49 जा 36, carry 3, तो इस 0 plus 3 हो जाएगा, 0 हो जाएगा, 8, so, answer कितना आ गया, 8041 is the correct answer, done, ओके, चलिए, friends, यह देखिए, अगला question है, this is question number 75, ओके, कहा गया है, sin x plus i cos 2x and cos x minus i sin 2x are conjugate of each other than, आपको कहा गया, एक दूसरे के conjugate है, so, I can write this, sin x plus i cos 2x is the conjugate of the other one, cos x minus i sin 2x, तो compare कर दी, इसको solve किया पहले, sin x plus i cos 2x equal to cos x plus i sin 2x, अब देखिए, real part, real part equal होंगे, और imaginary part, imaginary part equal cos x करने पर आया, 10 x equals to 1 and cos 2x equal to sin 2x करने पर आया, 10 x equals to 1, तो, अब हमारे पास हमें ऐसा solution चाहिए है, जो दोनों ही identity को satisfy करे, दोनों ही questions को क्या करे, satisfy करे, तो चलिए, option से दिखाते है, देखिए, x equal to 0 पर यह 10 0 हो जाएगा, तो यह तो satisfy नहीं कर रहा है, अच्छा, x equal to 1 डा 10 2 equal to 1, तो यह भी गलत है, 10 1 की value 1 नहीं होती, तो यह भी गलत हो गया, then x equal to n pi, अगर मैं n pi डालूँगा, तो दीखे, x equal to n pi पे, जैसे x equal to n pi पे मैं डालता हूँ, तो x equal to n pi पे, x की जगह आप, जो है, n की जगह आप 1 ले लिजे, ओके, x की जगह आप 1 ले लिजे, तो सा पारे cases के लिए दे के 10 n pi कितना आता है, 0 वाता है, तो अगर इन answer में 0 होता, तो n pi answer हो सकता था, but अभी answer नहीं होगा, क्योंकि right side में आपको 1 चाहिए है, okay, then last option 2 n plus 1 pi by 4, तो n की value 0 ले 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 लेता हूँ, मैं, तो कितना आ जागा, pi by 4, तो 10 pi by 4, तो 1 हो गया, but 10 2 by 4, यानि कि 10 pi by 2, infinity हो जाएगा, तो solution नहीं, तो देखा जाए, तो इसमें 4 options गलत है, इसका answer, इस particular answer होना चाहिए था, एक और answer none of these, तो इसका answer होगा none of these, क्योंकि कोई भी answer यहाँ पर सही नहीं है, done, okay, next question, question number 76, जो कि permutation and combination का देखे क्या कह रहा है, a candidate is required to answer 7 questions out of 12 questions, 12 questions में से 7 questions किसी परिक्षारती को attempt करने है, each containing 6, तो section से इस परिच्छा में, जिसमें कि सभी दोनों section में part 1 है, part B है, और दोनों में ही 6 questions रखे गया है, okay, आपको कह रहा है कि, he is not allowed to attempt more than 5 questions from each section, मतलब किसी भी group से 5 से ज्यादा question वो attempt नहीं कर सकता है, बताइए वो पेप कितने तरीके से paper कर सकता है, देखो आप उसको allowed कितने 7 questions, okay, अब 5 से ज्यादा नहीं कर सकता है, अगर पहले में 5 करता है, तो दूसरे में 2 करेगा, अगर 5 से कम पहले में 4 करता है, तो दूसरे में कितने करेगा, तीन करेगा, फिर अगर तीन करता है, तो इसमें से 4 करेगा, और पहले में 2 क को सेलेक्ट किया तो 65 दूसरे में से 2 कोशन multiply by 62 या और है तो और लगेगा एक separate choice बनीगी देखो seven question की choice ये बन गई then इसके बास seven question की choice ये बन रही है तो या यानिकी और 64 multiply by 63 या अगें 63 multiply by 64 देखो कुल में लाकर ये जो choices हैं combination wise इसी को repeat कर रही है अगर आप इसको लिखोगे ना तो क्या लिखोगे 63 इंटू 64 लिखोगे ओके दन इसके बाद क्या लिखोगे आप 62 इंटू 65 लिखोगे जो की दोनों एक ही चीज़े तो इसलिए मैं यहां पर क्या कर दिया इसी को twice कर दिया कि जो करने वाले आप इसी को repeat करने वाले हो तो मैंने multiply by 2 कर दिया ओके चलिए तो देखे 65 को मैं क्या लिख सकता हूँ 61 लिख लूँगा एन 62 को क्या लिख सकता हूँ 62 को मैं लिख सकता हूँ मत कुछ मत लिखो सीरे solve कर दो 62 मतलब 6 into 5 नीचे 2 into 1 ठीक है solve हो गया यह now 64 is equal to 64 को मैं लिख सकता हूँ 62 formula ncr equal to ncn-r से n63 को मैंने solve कर दिया 6 into 5 into 4 3 into 2 into 1 total solve करने पर answer कितना हैगा 780 is the right answer done moving to the next question अगला question देखे जोगी बहुत ही प्यारा question है बहुत ही easy question दिया है KVS ने अगला question दिया 1 plus cos 2x equals to under root 2 cos inverse cos x तो सबसे पहली बात है principal domain pi by 2 से लेके pi दी गई है तो pi by 2 से लेके pi के बीच में वैसे ही यह तूट जाएगा किसमें x में तूट जाएगा क्योंकि इसकी principal branch किती होती 0 से लेके pi ओके तो यह देखे cos inverse cos x जो है break हो जाएगा चलो खेर उसको आँगे break कर देते हैं तो 1 plus cos 2x equal to 2 cos square x जिसका root खुलेगा तो under root 2 cos x आएगा root 2 से root 2 cancel cos x equal to cos inverse cos x cos cos eliminate होने के बाद cos x equal to x आएगा और x की value जो दी गई है वो किती भी गई है pi by 2 से लेके pi के बीच में वैसे साब देख रहा है अगर option से भी आप test कर लो तो cos 1 cos 2 cos 0 आपस में कोई बराबर नहीं होते हैं infinitely many solution भी नहीं होगा क्योंकि आपका interval बहुत छोटा है अब खेर आँगे की बात करते हैं कि क्या यह match कर पाएंगे की नहीं कर पाएंगे देखे y equal to x जो line है वो इस तरीके से आँगे बढ़ती जाती है और pi by 2 से लेके pi में जो graph जाता है cos का वो इस तरीके से जाता है क्योंकि pi by 2 पर 0 होता है और pi पर कितना होता minus 1 तो उपर वाला graph y equal to x उपर भाग रहा है और यह graph नीचे आ रहा है कहीं पर cut point नहीं है इसका मतलब किते solutions है इसके no solutions है और आप चाहें तो option से भी match कर सकते हैं इसके कोई solution नहीं होंगे ओके done दोस्तों मैं एक बात बता दूँँ आपको कि यहाँ पर भूला गया है कि number of real solution इसलिए आप x के place पे इनको ना put करके देखें क्योंकि यहाँ पर hello की संख्या मांगी गई है यह देखे हिंदी में लिखा है number of solutions पूछे गए hello की संख्या मांगी गई है तो क्या है जल्दवाजी में यह नहीं कि आप इनको put करके देखने लग जाए जैसे मैंने अभी put कर दिया था तो वो गलत मैंने put किया मेरे को लगा कि हल पूछे गए है तो मैंने जैसे भी put किया ना कि x equal to 1 तो sorry उसके लिए sorry बोलूँगा और please वैसा नहीं करिएगा क्योंकि hello की संख्या पूछी गई है यह नहीं बोला गया कि मतलब की हल दिये गए है इसमें बताओ हल कौन सा है हला कि किसमत से यह बात सही है कि अभी match नहीं हो रहा है यहां पर तो यहां पर देखा जाए तो option में क्या हलो की संख्या कुन्यों सलूशन तो answer यहां पर क्या जीरो आएगा यहां पर कोई हल नहीं है तो answer यहां पर 0 आएगा बट आप पूट करके देखो कि तो कॉस्ट इरो एककोल टू जीरो यह गलत हो रहा है मतलब मेरे कहने का मतलब है हलो की संख्या पर विचार करना हल नहीं है यहां पर इसलिए यहां पर हलो की संख्या देखनी आपको सब्ट्रैक कर दो 4-2x जो है वह आपके पास कितना जाएगा वह जाएगा आपके 3 से ले करके 3 से ले करके क्योंकि आपने 4 एड कर दिया तो 4-1 3 है 3 से ले करके 5 में जाएगा और इसको आप रैसी प्रोकल कर दीजिए तो 1 upon 4-3x तो क्या हो जाएगा 1 upon 5 और 1 upon 3 तो छोटी value क्या है 1 upon 5 तो 1 upon 5 से बड़ा होगा और 1 upon 3 से छोटा होगा so the y is between 1 upon 5 to 1 upon 3 done तो answer इसका कितना होगा option C होगा इसका option 3 is the correct answer done okay moving to the next question अगला question है question number 79 देखे क्या कह रहा है अगला question कह रहा है कि अगर alpha beta alpha and beta is not equal to 0 मतलब आपको 0 put नहीं करना है in fn equals to alpha to the power n plus beta to the power n जो fn है वो आपके पास alpha की power n plus beta की power n है so आपको बताना है कि आपको बताना है कि यह जो expression है इसकी value क्या होगी जहाँ पर आपको दिया गया है कि यहाँ पर आपको दिया गया देखे fn की value यह दी गई है और आपको दिया गया है यह जो expression solve करने पर आ रहा है k 1- alpha का square 1- beta का square और alpha- beta का whole square यह आपको सारी situation दी गई है okay terms में आपको alpha beta के terms में आपको answer दिया गया है okay तो देखें कैसे करेंगे सबसे पहले आपके पास में तो यहाँ पर एक twice यह भी है कि क्या alpha और beta की कोई value ले जा सकती है तो alpha और beta की कोई value आप ले तो सकते हो जैसे कि 3 ले लो क्यों 1 ले लो के तो 0 हो जाएगा तो 1 पे तो गड़बर हो जाएगी आपको 2, 3 और 4 वगएरे ले सकते हो यहाँ पर तो मतलब ऐसा ले सकते हो बट problem यह कि अगर आप कुछ value लेते हो तो यह term बहुत बड़े बड़े जा रहे है और फिर हमको बहुत सारी दिक्कत आ जाएगी तो मैं पहले direct method से करता हूँ short trick का भी idea मैं नहीं लगा रहा हूँ यहाँ पर so fn equal to alpha की power n plus beta की power n दिया गया है so चलो series मैं series लिखता हूँ देखे series मैं मैंने लिख दी यहाँ पर कितना है देखे यहाँ पर series में है 3 है यहाँ पर 3 लिखना था मैंने गलती से 1 लिख दिया है okay so this is equal to कितना 3 तो 3 को मैं क्या लिख सकता हूँ सब कुशन आधा समझ में आ जाएगा दन इसके बाद one plus f1 f1 कितना आएगा इन की जिए के one डालो तो alpha plus beta f2 कितना आ जाएगा one plus alpha square beta square फिर one plus alpha plus beta फिर से f1 आ गया हूं फिर f2 फिर f3 फिर f2 f3 f4 इस तरीके से मेरे पास से sequence बन गई अब देखो यह जो question actually j means का question है जो जेई में पूछा जा चुका है सीरे kvS के exam में दे लिया गया इसको करते कैसे कभी कभी question है one plus one plus one मतलब पहले term में one से one से multiply हुआ गो तो यह first row बन गई और यह first column बन गया ओके दन इसके बाद में one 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 जो है अगले में पर प्रस अलफा प्लस बीटा मतलब यह one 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 रहेगा और यह रहेगा one into alpha into beta and then one into alpha alpha square और beta square तो one alpha square beta square इस तरीके से यह row set हो गए और यह column set हो गए है ओके दैन इसके बाद फिर से देखिए क्या आगला रहा है रहा है one alpha beta तो यहां पर 111 है तो हमको क्या लेना पड़े और similarly अगले में क्योंकि यह one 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 है तो sorry यह one alpha square beta square लेना पड़ेगा तभी one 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 से ही क्या generate करेगा one alpha square beta square मतलब भी बहुत बढ़ी है लॉजिक है इस लॉजिक को कई बार आपको लगाना पड़ता है अब देखो ध्यान से यह जो determinant है और यह जो no determinant है यह एक दूसरे के transpose हैं आप देख लो ओके इसका यह देखो यह वाला कॉलम क्या है one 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 है और इसकी यह वाली जो रो दिखरी है क्या one alpha beta है और इसकी यह वाली जो रो दिखरी है क्या one alpha बीटा है इसकी थर्ड वाली रो देखो क्या है वन अलफा स्क्वेर बीटा स्क्वेर है और इसकी भी थर्ड वाली रो देखो जो आपको दिख रही है यह जो दिख रही है यह कितनी है वन बीटा एंड बीटा स्क्वेर यह इसका कॉलम है यह इसकी रो है मतलब यह दोनों एक दूसरे के determinant की value same होती क्योंकि आपको पता है कि transpose करने पर determinant का value change नहीं होता तो इसको अपने लिख लिए 1 1 1 1 alpha beta and 1 alpha square beta square हमने जो है यह चीज लिख लिए अब चलिए मैंने क्या operation लगाया R1 C1 से मैंने C2 को minus किया और C2 में से मैंने C3 को minus किया तो क्या लगा दी है मैंने C1 tends to C1 minus C2 and C2 tends to C2 minus C3 यह operation में लगा है तो 001 1 minus alpha alpha minus beta and 1 minus alpha square alpha square minus beta square और beta square और whole power 2 लगा हुआ है तो देखिए यहां से इसको solve करते हैं तो 1 minus alpha square alpha minus beta square क्योंकि 1 minus alpha 1 minus beta बाहर आएगा और क्या क्या बचेगा देखिए 001 उपर हो यहां बच गया यहां 1 बच गया यहां 1 बच गया यहां 1 प्लस alpha यहां alpha plus beta और यहां क्या बच गया बच गया बीटा का square चली पूरा open कर दीजे तो यह आपके पास में आएगा 1 minus alpha square alpha minus beta square और beta minus 1 square देखा option में तो कौन सा value ओहो k की value पूछ रहा है इसके साथ में k है तो देखे यह term match कर गया यह term match कर गया alpha minus beta match कर गया अच्छा beta minus 1 कहलो या 1 minus beta कहलो whole square लगने के बाद दोनों बड़ाबर हो जाते हैं बचा क्या k तो के की value किसके को लारी के को लारी के को लारी ओके तो correct answer क्या होगा इसका के को लस्ट वन टन थोड़ा सा बड़ा question था थोड़ा सा tricky question था जिसने जे-mains level के question लगाए हैं उनको यह पता रहा होगा नहीं तो ordinary तरीके से तो भाई सा बहुत ज़्यादा परिशान हो गया होगे और जो लोग value alpha beta की value 2 और 3 एक करके solve किये होंगे वो तो उनका तो मतलब क्या बूला जाए भाई बहुत बड़ा या तो नहीं बनते हैं तो हाथ मत लगाओ बिल्कुल टच नहीं करो आंगे बढ़ जाओ नहीं तो मतलब क्या हो जाएगा आपके paper का मैं बूल नहीं सकता हूं ओके डन ओके चलिए देखे अगला question बहुत ही जबर्जस्त है क्या कहरा question यहापे थोड़ा सा जूम करना पूड़ेगा हाँ यह कहरा question कि if plane ax plus by equal to zero rotated through an angle alpha मतलब आपके पास कोई plane है और आपने उसको alpha angle से rotate कर दिया है the equation of the plane in its new position आपने किसी plane को alpha angle से rotate कर दिया है तो चलिए अगर आपके पास कोई coordinate plane भी होता है समतल होता उसको आप rotate कर देते हैं तो 3D में आ जाता है तो मेरे पास जो पहला equation आपके पास दिया गया था उस equation को मैं लिख लेता हूं मेरे पास पहला equation है ax plus by equal to zero equation number one अब इसको rotate क करने के बाद इस equation की नई plane में माल लेता हूं कि ax plus by plus cz ax plus by plus cz equals to zero ओके इस plane को मैंने rotate कर दिया अब देखो यहाँ पे 0 मैंने क्यों चेंज कर दिया अगर मैं plane को rotate कर रहा हूं एक्सेस के बाउट किसी एंगल पे तो पहले भी origin से जाएगी तो बाद में भी origin से जाएगी क्योंकि rotate करने पर origin चेंज नहीं होता है तो पहले हाँ अगर आप shifting करते तो origin चेंज हो जाता बट यह आप shifting नहीं कर रहे है तो origin चेंज नहीं होगा equation number 2 ठीक है ना अब देखिए क्या कह रहा है कि यह जो नई पोजीशन में है मालों यह पुराना plane है ओके और नया plane यू इस तरीके से आ चुका है तो इनके बीच का एंगल कितना दे रहा alpha है सो मैं formula बना सकता हूँ okay cos alpha equal to formula क्या a1 a2 b1 b2 c1 c2 upon under root a square b square ऐसा कुछ होता है सो a into a कितना हो गया a square यह कितना हो गया b square और नीचे कितना आ जाएगा दोनों के direction ratios का square होता है यह हो जाएगा a square plus b square और यह हो जाएगा under root a square plus b square plus कितना c square यह आ गया अब एक काम करें दोनों तरफ का स्क्वायर लें लेकर इधर आप मल्टिप्लाइ कर देंगे तो यह हो जएगा कॉस स्क्वार अल्फा हई इंटू ए स्क्वार बी स्क्वार और मल्टिप्लाइ बैई SQAर प्लास B स्क्वेर प्लस सी स्क्वेर यह हो चुगा है ओके ए स्क्वेर प्लस बी स्क्वेर का होल स्क्वेर देखिए यहां भी ए स्क्वेर प्लस बी स्क्वेर है होल स्क्वेर लेने के बाद तो यह स्क्वेर से एक स्क्वेर क्या हो गया कैंसल हो गया सो cos square alpha into a square plus b square plus c square equal to हो गया कितना a square plus b square अब हमें चाहिए क्या है हमें c की value चाहिए तो c square हमें अलग करना पड़ेगा तो देखिए मैं यहां से क्या कर सकता हूँ यहां से मैं इस तरीके से कर सकता हूँ cos square alpha multiply by a square plus b square plus cos square alpha into कितना हो गया c square equal to a square plus b square तो यहां से यही मैं c square into cos square alpha कर लूँगा तो a square plus b square जो है common आ जाएगा और यह छोड़के 1 बैठेगा और 1 minus इधर यह चीज़ चले जाएगी तो 1 minus cos square alpha जो की बन जाएगा क्या sin square alpha तो c square cos square alpha that is equal to a square plus b square और bracket में कितना हो गया 1 minus cos square alpha equal to sin square alpha तो c is equal to a square plus b square into sin square alpha upon cos square alpha that is equal to 10 square alpha और यह c square है तो c की value यहां पर आने वाली ही देखे c की value का हमें ध्यान डखना है चले थोड़ा सा highlight करके लिखूंगा c की value को देखे यहां से थोड़ी सी जगह चाहिए भाई मुझे तो c equals to देखो under root यदि मैं लूँगा तो a square b square का तो under root आ जागा plus minus पहरी लगा दो और root के अंदर कितना आ जागा root के अंदर आगा a square plus b square और sin और cos कितना होता 10 square alpha तो यहां पर आ जागा 10 alpha तो finally अब हमको equation के अपनी लिखनी है जो हमारी equation बननी थी उस equation को लिखना हमको देखे कौन सा answer होगा तो हमारे पास जो equation बनेगी plane की यहां से plane की equation बनेगी रिखे क्या बनेगी यहां मैं लिख देता है plane की equation ax plus by plus c c की value कितने आई है मेरे पास 2 आई है plus and minus बट देखे यहां पे सब के सब equation plus में है तो मैं भी plus में लूँगा z multiply by c में रोको ना करना है तो c कितना आएगा under root a square plus b square और 10 alpha तो यह तो minus वाला है यह भी गया यह भी गया और यह cost alpha में है तो यह भी गया तो correct answer कौन सा होगा a is the correct option इसका answer है ax plus by plus z under root a square plus b square 10 alpha that's it done ओके ओके देखे दोस्तों अगला question एकदम बच्चों वाला question है कह रहा है कि a and b are the subset of integers जो है कि a और जो b है set of integers के subset है यहाँ पर दीर रखा है a की value minus 4 से लेके 10 तक के integers तो minus 4 से लेके 10 तक के integers and b की value minus 3 से एक लिए 9 तके तो obviously दिख रहा है कि a जो होगा वो b को पूरा पूरा contain करेगा तो a क्या होगा, superset और b क्या होगा subset इसका, अब इस वज़े से b is the subset of a अब इस condition में बोलागी कि a intersection b क्या होगा, तो obviously जो है common part क्या होगा, b का होगा, so correct answer is equals to b, done okay, moving to the next question आई देखते, question number 82 कह रहा है if a and b are two sets of containing two elements and four elements respectively मतलम number of elements in a a में कितने elements है, two elements है और b में कितने elements है, b में four elements है so total a cross b में Cartesian product में कितने elements होगे, eight elements होगे अब कह रहा है आपको उतने subset select करने है जिसमें कि तीन या तीन से ज़्यादा element हो it means eight में से three वाले, four वाले five वाले, six वाले, seven वाले, eight वाले so total element कितने हुआ करते है two to the power n में से अगर मैं तीन pairs को हटा दू zero element वाले, one element वाले और two element वाले so total answer हो जागा मेरे पास देखे two to the power eight minus eight c zero one eight c one eight और यह कितना होता 28 so मैंने 256 में से 37 minus कर दिया so all total मेरे पास कितने element वनेंगे मेरी जरूरत के कितने sets बनेंगे okay answer two hundred nineteen subsets done okay next concept देखते है देखे the domain of the function under root a mod of x minus x okay so यह अपने पास function है so we know कि इस function के define होने के लिए जो denominator होना है root के अंदर है so it should be greater than zero so mod of x minus x should be greater than zero so mod of x is greater than x और हमको पता है कि mod of x की value greater than x कहां पे हुआ करती है वो कौन से zone है जिसका modulus जो होता है उन number से बड़ा होता है obviously सी बात है भाई कि negative number का जो modulus होता है वो negative number से बड़ा होता है क्योंकि वो positive आएगा so correct answer कितना होगा minus infinity से लेकर के zero तक के numbers तो इसका option b is the correct answer okay minus infinity to zero done okay moving to the next question देखे क्या कहरा question the volume of the parallelo piped formed by the formed by the vectors this यह पहला दिया है यह दूसरा दिया है और यह तीसरा दिया है is minimum कहरा कि इन से बनने वाला जो volume होगा और minimum कब होगा तो हमको क्या करना है कि volume के minimum होने की condition निकालनी है एक ही value निकालनी है जिस समय volume minimum हो उस समय एक ही value क्या होगी देखे क्या करते है सबसे पहले हम इसका volume निकालते है तो volume हमारा किसके terms में आगा एक ही terms में so one one a one फिर एक रहा one a one एन इसका देखे terms बने कितने zero zero one a zero one a and a zero one यह बन गया solve करके मेरे पास देखे इसका volume आता है इसके volume का मैंने function of a दे लिया है क्योंकि हमको इसको maximize या minimize या उचिस्ट या निमिस्ट इस पर लगाना है so VDSA volume मैं निकालता हूँ इसको भी मान लिए हमने okay so VDSA मैंने differentiate कि 3a square minus 1 और इसको double differentiate कर दिया is equal to 6a okay या चुक है मेरे पास में कितना 6a पहले मैं इसको एक बार differentiate किया और फिर मैंने इसको दो बार differentiate किया अब देखे आपको साई यह क्योंकि ए तो है ना देन केरा minimum value of a अब साब देख रहा है कि अगर हमें वी double dash a positive चाहिए है पड़ेगा क्योंकि 6 है अगर a positive आएगा तो positive a की value positive होने पर double dash जो आएगा derivative वो greater than 0 आ जाएगा तो इसलिए हमको जो volume मिल जाएगा क्या मिल जाएगा minimum मिल जाएगा ठीक ना तो minimum के लिए क्या करेंगे condition अब चलिए VDSA equal to 0 तो 3a square minus 1 equal to 0 so a equal to हमें पस दो choices आएगी यहाँ पर देखे याद रखेगा a sides नहीं है कि आप a को side मान करके कहतें कि हमेसा positive है no no ऐसा नहीं देखे a square equal to यहाँ पर कितना आगया 1 by 1 by 3 आया okay so 1 by 3 so a equals to plus minus 1 by root 3 तो यहाँ पर दो cases बन गए एक एक positive और एक negative अब देखे यहाँ को अगर हम यहाँ पर negative लेते हैं तो यह less than 0 हो जाता मतलब volume क्या हो जाता maximum हो जाता तो हमको तो minimum करना है ना question है किस के लिए बोला minimum के लिए बोला है तो हमको यहाँ पर a क्या लेना पड़ेगा positive so we can take a is equals to positive 1 by root 3 हलाकि minus का option साथ किस्मत से नहीं दिया गया है नहीं दिया गया कोई बात नहीं अच्छी बात है so answer होगा कितना 1 by root 3 बड़ेदी दो option होते हैं यहाँ प्लस 1 by root 3 minus 1 by root 3 तो आपको और चोकनना होता हम बता और आपको उस समय 1 by root 3 value पूट करने पड़ी so this is done ओके देखे दोस्तों अगला question है कि यह आपके सामने एक matrices दिया गया है कि a equals to इतना दिया गया है और आपको b equals to इतना दिया गया है so b की value 1 upon 10 and b की value मैंने रग दी 4, 2, 2, ok minus 5, 0, alpha and 1 minus 2, 3 and a की value 1 minus 1, 1, 2, 1, minus 3 and 1, 1, 1, equal to इतना है i के बराबर है i मतलब identity matrix ओके तो अब देखे आपका alpha कहाँ आपको वियाड़ी कुछ के निकालनी है alpha के निकालनी है तो use किसका करोगे आपको इसी का use कना बाकी से कोई मतलब नहीं है आप ये देखे क्या दे रहा है यदि ये second row है और ये first column है तो second row और first करम का multiply कितना मिल रहा है आपको 0 मिल रहा है तो 0 तभी मिलेगा जब इनका multiply क्योंकि 10 तो denominator में effect डालेगा नहीं तो सीड़े सीड़े हमें क्या है इसका ये वाली row का और इस वाले column का multiply हमें कितना देखना है 0 देखना है तो minus 5 minus 5 multiply by 1 plus 0 multiply by 2 on plus alpha multiply by 1 equal to कितना होना चाहिए 0 होना चाहिए so minus 5 plus alpha equals to 0 हो गया so alpha is equal to कितना हो गया plus 5 so done correct answer बिल्कुल alpha equal to plus 5 this is done so okay guys ये रहा आज का हमारा KVS PGT Math Solution 2018 का पहला पार्ट जो की बहुत ही अच्छे तरीके से हमने इसका पहला पार्ट complete किया है इस पूरे पार्ट को आप देखे और बताईए कि आपको कैसा लगा solutions इसके next पार्ट में हम अगले हिस्सों का solutions लेकर के आएंगे तब तक के लिए हमें आगे दीजी जे ही जे भारत बहुत बहुत नमस्कार